सब्क्राइब कीजिए इंडियान रसोई चाइनल को और साथी बेल आइकोन को भी प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पईड़े देखने के लिए बिल्कुल ही फ्री है नमस्कार दर्शको आपका स्वागत है इंडियान रसोई चाइनल में आज मैं आपको बेंगल की बहुत ही फेमस रेसिपी याने की रसोई गुला बनाना सिखाने वाली हूँ बहुत से लोग इसे स्वीट में खाना पसंद करते और है बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है तो चलिए दोस्तो हम रसोई गुला बनाना शुरू करते रस गुला बनाने के लिए हमें छेना की जरूर पड़ती है मैं ग्यास ओन कर लेती हूँ या फिर मैंने देर लिटर गाई का दूद ले आए अब हम इस दूद का छेना बना लेते है दूद को अच्छे से उबला चुका है अब मैं इसमें तीन चम्मच लेमन जूस एड़ करती हूँ अब हमें इस दूद को फाड लेने का है यानि कि छेना बना लेने का है मैंने इस दूद को गैस से उतार लिया है और ये देखें हमारा छेना बन के रेडी हो चुका है अब मैं इसे निकाल लेती हूँ या फिर मैंने एक पतिरा लिया है इसके उपर ये चन्नी रख देती हूँ और मैं इसके उपर ये जो सूती कपड़ा लिया है ओ डाल देती हूँ अब मैं ए छेना इसके अंदर डालती हूँ अब मैं इसके उपर थंडा पाने डाल रहे हूँ थंडा पानी इसले डाल रहे हूँ हमने जो लेमन जूस डाला था इसके अंदर उसका खटापन जाने के लिए मैं इसे अच्छे से दोलेती हूँ हमने इसकी पोट्री बना लेने की है जितना हो सके उतना पानी आप मिछोड़िये अब मैं इसकी गाठ बान देती हूँ और इसे आदा गंटे के लिए छोड़ देती हूँ इसे इस तरह से ताकि जो बचा कुचा पानी हो वो सब निकल जाए अब हम रस गुल्ला बनाने के लिए चाशनी तैयार कर लेते हैं ग्यास ओन कर दिया है यहापे में चार कप पानी डाल रही हूँ चार कप पानी के लिए तीन कप शुगर इसे आच्चे से उबालने देते हैं चाशनी को आच्चे से ओबाला चुका है और यह जो शुगर है ओब इसमें आच्चे से गूल चुकी है अब मैं ग्यास बन कर लेते हूँ और इसे साइड में रख देते हूँ अदा घंटा हो चुका है अब मैं इसे खोल देते हूँ हमारा छेना बन के रेडी है अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेते हूँ मैं इसमें आदा चमत चीनी डाल रही हूँ अब हम इसे अच्चे से मसल लेंगे हमें तब तक मसल लेने का है जो हमने इसके अंदर चीनी डालती है वो इसमें पूरी तरह से घुल जानी चाहिए ज्यादा जोर से भी मत मसल लीज़े इसे हलके हाथ से हमें इसे मसल लेने का है मैंने इसे हलके हाथ से अच्चे से मसल लिया अब मैं इसके गोले बना लेती हूँ यह अच्छे से मुलायम में हो चुका है इस साइज के पहले गोले बना लेते हैं अब मैं इसे गोला कर में सेव देती हूँ हाथ को देखे गी छूट चुका है इसी प्रकार मैं सभी गोले बना लेते हूँ इस प्रकार मैंने सारे गोले बना लेते हैं मैंने चाशनी बना के रखी थी अब हम इसे फिर से गरम कर लेंगे चाशनी को अच्छे से उबाला चुका है अब मैं इसके अंदर गोले डालती हूँ अब मैं ढकन लगा लेते हूँ हमें इसे हाई फ्लेम पे एक पाच मिनिट तक पका लेने का हैं पाच मिनिट हो चुके अब मैं इसमें आदा कप थंडा पानी डाल रही हूँ और फिर से इसे ढकन लगा के और एक हाई फ्लेम पे पाच मिनिट पकाऊंगी ऐसा हमें तीन बार करने का है यह इसलिए कि हमने जो चाशनी बनाई इसकी शुगर ना होने पाई इसलिए मैं ढकन हाटा लेती हूँ मैंने या पे तीन बार पाच-पाच मिनिट के लिए ढकन लगा के हाई फ्लेम पे यह रसगुले पकाये ते यह देखे कितने अच्छे से फूल चुके है अब मैं ग्यास बन कर लेती हूँ हमारे रसगुले बन के रेडिय हो चुके है दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक कीजे और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना मत भूले धन्यवाद